Hi amazing people, I wish you very happy, enjoying your life and हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे GERMANY में हमारे भारत के जो डॉक्टर्स हैं या इंटरनेशनल डॉक्टर्स हैं कैसे अपनी आगे फर्दर पीजी कर सकते हैं एंड कैसे जॉब कर सकते हैं full time and life time के लिए सेटल हो सकते हैं। आज के टाइम में GERMANY बहुत फेमस हो चुका है अपनी हाई एजु हायर एजुकेशन के लिए, वर्ल्ड क्लास एजुकेशन के लिए, मेडिसिन की फील्ड में। तो बहुत सारे हमारे इंडिया के डॉक्टर्स हैं जो अट्रैक्ट होते हैं कि भाई उनको भी GERMANY जाना है and we get a lot of queries कि भाई let's make a video about this topic की कैसे हम पीजी कर सकते हैं, क्या उसके प्रोसेस होता है एंड इवन अगर आप पीजी नहीं करना तो जॉब कैसे कर सकते हैं। तो पूरा का पूरा प्रोसेस हम समझाते हैं अच्छे से, but today in this video I I make sure कि भाई आज मैं सबको सब कुछ बता सकूं ताकि आज इस वीडियो से आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे and then you will be you will be able to understand everything and you can process from your side and उसके बाद आप लाइफ टाइम के लिए सेटल हो सकते हैं। तो पूरी वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, सो प्लीज़ आप इसको एंड तक देखना, तभी आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा and then you can easily apply from your side. And अगर आपको कोई दिक्कत भी आती है तो आप हमें भी कंटैक्ट कर सकते हैं because हम भी बहुत एक्सपर्ट हैं, हम GERMANY में रहते हैं तो हमें पता होता है कि कैसे आपको पीजी में एडमिशन हो सकता है, कैसे आपको जॉब मिल सकती है, कैसे आपको वीज़ा मिल सकता है, घर कैसे मिल सकता है। हम अब इवन जर्मन लैंग्वेज भी सिखाते हैं ऑनलाइन और ऑफलाइन, तो अगर आपको जर्मन लैंग्वेज सीखनी है तो वो भी आपको सिखा सकते हैं। इवन फर्दर अगर आपको spouse वीज़ा अप्लाई करना है, फैमिली वीज़ा करना है तो वो भी कर सकते हैं। So we do lot of things and we are very expert. And साथ में आप हमारा ये इंस्टाग्राम का अकाउंट देख सकते हैं, Future abroad 25। जब जब आप इसको चेक करोगे तो आप you can find a pictures. हम GERMANY में रहते हैं तो हमने बहुत सारी पिक्चर्स पोस्ट की हुई हैं, that will motivate you कि भाई if we live in Germany so we can also help you to come to the Germany and then you can plan whatever you goals you have. So हम आपकी हर चीज़ में हेल्प कर सकते हैं। एंड अगर आप पहली बार हमारा चैनल देखें तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर करना ताकि उससे आपको नोटिफिकेशन मिले और आप हमारी डेली वीडियोस देखकर अपनी नॉलेज को एनहांस कर सकते हैं। So now without wasting further time let's get started. So now video के स्टार्टिंग में सबसे पहले मैं जितने भी हमारे भारत के जो डॉक्टर्स हैं मैं आपको गुड न्यूज़ देना चाहता हूँ कि आज के टाइम में GERMANY में बहुत ज़्यादा डॉक्टर्स की शॉर्टेज है, बहुत ज़्यादा। GERMANY में हाई डिमांड है फॉरेन डॉक्टर्स की। इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि GERMANY की जो पॉपुलेशन है वो यूरोपियन यूनियन में सबसे ज़्यादा है, आठ करोड़ पचास लाख के करीब इनकी पॉपुलेशन है, पर इसके रेशो में इनके पास डॉक्टर्स की कमी है। जनरल प्रैक्टिशनर हो गया, फैमिली डॉक्टर्स हो गए, स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स हो गए, तो हर एक कैटेगरी में डॉक्टर्स की यहाँ पे शॉर्टेज है। सो, आप अगर आप इंडिया में हो, अगर आप जाना चाहते हो, मूव करना चाहते हो, जॉब करना चाहते हो, पीजी करना चाहते हो, तो I think you have this great chance to move to Germany in 2023। And जैसे मैंने बताया कि हम आपकी पूरी मदद कर सकते हैं आपके इस सपने को पूरा करने के लिए। सो, ये जो गुड न्यूज़ मैंने आपको बताई है जॉब्स को लेकर, ध्यान रखना। एंड now अब मैं आपको पूरा का पूरा प्रोसेस ईजी वे में समझा देता हूँ। मैंने फोर स्टेप्स में इसको तैयार किया है, आपको फोर स्टेप्स में मैं ईजिली समझा दूंगा एंड उसके बाद आपको बहुत आसानी होगा, आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं होगी। एंड उसी जो मैं आपको स्टेप बताऊँगा उसी को फॉलो करके आप अपना GERMANY में आकर पीजी कर सकते हैं या आप फुल टाइम जॉब भी कर सकते हैं।
तो सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट स्टेप की। तो GERMANY में आपको ध्यान रखना है कि GERMANY में जर्मन लैंग्वेज चलती है एंड मेडिकल की मेडिकल की जो फील्ड होती है उसमें अगर आपको कुछ भी करना है तो जर्मन लैंग्वेज सबसे पहली paramount concern that should be yours कि भाई ये तो करना ही करना है। तो हम पहला स्टेप ये बताते हैं कि पहले आपको सीखनी है जर्मन लैंग्वेज। तो हम इंडिया में जर्मन लैंग्वेज सिखाते हैं A one, A two, B one, B two, C one, C two, सारे levels. But in the beginning अगर आपको जाना है GERMANY में तो आपको पहले बी टू तक सीखनी पड़ेगी। तो सबसे पहला आपका प्राइम कंसर्न है कि you have to learn this language. और जैसे मैंने बताया कि हम भी सिखाते हैं ऑनलाइन एंड ऑफलाइन, तो आप दुनिया में कहीं पर भी बैठे हो, अगर आपको ऑनलाइन चाहिए तो ऑनलाइन दे देंगे, अगर आपको ऑफलाइन चाहिए तो ऑफलाइन भी सिखा सकते हैं। So I want make sure कि आपको समझ में आ गया। पहला स्टेप तो है आपको जर्मन लैंग्वेज सीखनी पड़ेगी, चाहे हमसे सीखो या कहीं और से सीखो, but you have to learn this language. तो ये था पहला step, keep in mind. And now अब मैं आपको बताता हूँ सेकंड स्टेप जो आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। तो जब पहले स्टेप आप इंडिया में कर लेते हो, आप जर्मन लैंग्वेज सीख जाते हो, तो दूसरे स्टेप में क्या होता है कि अगर आप DOCTOR हो तो आपको पता होगा कि आपकी मेडिकल टर्मिनोलॉजी होती है, यानी कि मेडिकल की अपनी एक वोकैबुलरी होती है जो आपको पता होनी चाहिए। तो GERMANY में भी ऑब्वियसली डिफरेंट लैंग्वेज है, इंग्लिश से थोड़ा डिफरेंट है, तो इनकी भी अपनी एक लैंग्वेज है, मेडिकल टर्मिनोलॉजी है। सो आपको उसके अंदर भी कह सकते हो फेमिलियर होना पड़ता है, आपको सीखना पड़ता है। तो उसके लिए भी आपको एक कोर्स करना पड़ता है जो आप GERMANY में कर सकते हो, और वो ऑफलाइन भी कर सकते हो, ऑनलाइन भी कर सकते हो। तो हम जैसे लोग हमें कॉन्टैक्ट करते हैं तो हम आपका एडमिशन करा सकते हैं एंड जो ट्रेनिंग वो आपको दिलवाते हैं मेडिकल टर्मिनोलॉजी की, वो GERMANY के जो डॉक्टर्स होते हैं वही आपको ट्रेनिंग देते हैं, ताकि उससे आपको पता चल जाता है कि एग्जैक्टली किस तरीके से बात की जाती है, कौन कौन से वर्ड्स होते हैं। तो जो ऑलरेडी डॉक्टर्स जॉब कर रहे होते हैं वही आपको ट्रेनिंग देते हैं, तो उससे आपको बेनिफिट ये होता है कि आप जल्दी से ग्रैब कर लेते हो, समझ जाते हो एंड आपको कोई दिक्कत नहीं होती। तो सेकंड स्टेप में क्या करना है आपको, मेडिकल टर्मिनोलॉजी की कोचिंग होती है वो आपको दिलाते हैं, तो वो आपको लेनी ज़रूरी है सेकंड स्टेप में। So keep in mind. And now अब बात करते हैं थर्ड स्टेप की। जब दोनों स्टेप आप पास कर लेते हो तो उसके बाद GERMANY में होता है एक एग्जाम जिसको बोलते हैं एफ एस पी, फाक स्प्राख प्रूफुंग। इसको बोलते हैं जर्मन मेडिकल लैंग्वेज एग्जाम, यानी कि एक तरीके से आपकी जर्मन लैंग्वेज की एक्सपर्टीज़ को चेक किया जाता है इस एग्जाम में। एंड इसकी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये जो GERMANY के अंदर सोलह स्टेट्स होते हैं तो हर स्टेट में ये अलग अलग एग्जाम होता है। तो आपको पहले मेक श्योर करना पड़ेगा कि आपको एक स्टेट चूज़ करना पड़ेगा, बर्लिन, फ्रैंकफर्ट, जहाँ पर भी आप देना चाहते हो। तो आप स्टेट चूज़ करोगे, फिर वहाँ पर अपनी ऑनलाइन बुकिंग करोगे एंड उसके बाद फिर वो एग्ज़ाम दोगे। तो एफ एस पी एग्ज़ाम जब आप पास कर लेते हो तो उसके बाद सबसे अच्छी बात यह है कि you get the temporary license to work as a assistant doctor in Germany. तो आपको दो साल का लाइसेंस मिलता है एंड उस एफ एस पी एग्जाम को पास करने के बाद, लाइसेंस के बाद you can actually really work in hospital in Germany. And उसके बाद आपको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस गेन हो जाता है। तो उससे क्या होता है, आपकी एक्सपर्टीज बढ़ जाती है एंड आपको पता चल जाता है कि what is exactly the structure, the way the German patient you know talk about their illness और बहुत सारी चीज़ होती है। तो आप, आप प्रैक्टिकली बहुत, आपकी नॉलेज इन्हांस हो जाती है एंड बहुत ज़्यादा आप चीज़ें सीख जाते हो। तो ये था थर्ड स्टेप, इसका आपको ध्यान रखना है। And now let's talk about the fourth step. Fourth step में क्या होता है कि आपका एक एग्जाम होता है जिसको हम बोलते हैं कैंटनिस प्रूफुंग, इसको बोलते हैं जर्मन का नॉलेज एग्जाम।
इसके अंदर ये आपका लास्ट स्टेप होता है। अगर आप इस एग्ज़ाम को पास करते हो तो इसके अंदर बेसिकली जो मेडिसिन, इंटरनल मेडिसिन होता है उससे रिलेटेड आपकी नॉलेज चेक की जाती है। एंड ऑब्वियसली आप DOCTOR बन चुके हो तो आपको पता ही होगा कि कैसे क्या क्या चीज़ें होती हैं, तो ऑब्वियसली उसको पास करना बड़ा मुश्किल नहीं होता। तो कैंटनिस प्रूफिंग आप एग्ज़ाम देते हो एंड उसको पास करने के बाद आपको मिलता है एप्रोबेशन। एप्रोबेशन एक जर्मन का वर्ड होता है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं लाइसेंस टू प्रैक्टिस। तो जैसे ही आप ये कैंटनिस प्रूफिंग पास कर लेते हो उसके बाद you get the approbation and उसके बाद आप GERMANY में full time as a doctor eligible बन जाते हो जॉब करने के लिए। पूरे किसी भी स्टेट में थ्रू आउट GERMANY कहीं पर भी आप काम कर सकते हो। तो ये बहुत बड़ी चीज़ होती है। अब बात करते हैं कि लाइसेंस आपको मिल गया तो उसके बाद ही फिर आप पीजी भी कर सकते हो, because <laughs> that's a main concern कि भाई आप वेट कर रहे हो कि पीजी कब करेंगे। So now it's time for you to do PG. तो आपने जो भी फील्ड है, पेडियाट्रिक्स हो गई या आपकी इंटरनल मेडिसिन हो गई या न्यूरोलॉजी, ऑन्कोलॉजी, जो भी आपकी फील्ड है जिसमें भी आप एक्सपर्ट बनना चाहते हो तो वो अब उसके बाद आप परस्यू कर सकते हो। And the best thing is that जब आप ये करते हो पीजी तो आपकी बिल्कुल फ्री होती है, इसमें आपको कोई पैसे देने की जरूरत नहीं पड़ती। And simultaneously you can work as a junior doctor also. तो उससे क्या होता है कि आपकी पढ़ाई भी चलती रहती है एंड आपको पैसा भी अर्न होता रहता है, तो आपकी लाइफ में कोई दिक्कत नहीं आती। सो आई होप कि पूरा का पूरा ये चौथा स्टेप भी आपको समझ में आ गया। So keep in mind. And now I hope कि सब कुछ आपको मैंने क्लैरिफाई कर दिया, समझा दिया। So now it's your turn, you have to take a call. आना है तो बहुत अच्छा डिसीजन रहेगा बिकॉज सब कुछ फ्री है, मज़ा आएगा आपको, लाइफ अच्छी हो जाएगी आपकी, एक्सपीरियंस मिलेगा आपको। एंड जैसा हमने बताया कि हम भी एक्सपर्ट हैं, हम GERMANY बहुत टाइम से रहते हैं, so we know dos and don'ts and pros and cons. So you can always contact us, तो हम आपका एडमिशन करा सकते हैं, आपको जर्मन लैंग्वेज सिखा सकते हैं सबसे पहले स्टेप में ऑनलाइन एंड ऑफलाइन। उसके बाद आपका एडमिशन करा सकते हैं मेडिकल टर्मिनोलॉजी के अंदर। उसके बाद आपको एफएसपी के लिए गाइड कर सकते हैं, कैसे उसकी ऑनलाइन फ़ीस भरी जाती है, कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, क्या क्या प्रोसेस होता है, उसमें आपकी हेल्प कर सकते हैं। इसके बाद जो, जो, जो लास्ट एग्जाम होता है कैंडिडेट्स प्रूफ, उसके लिए आपको मटेरियल शेयर कर सकते हैं, आपको नॉलेज दे सकते हैं। तो हम पूरे प्रोसेस में आपकी मदद कर सकते हैं बिकॉज यही प्रोसेस हम सबके लिए फॉलो करते हैं। तो हमारे लिए it's like piece of cake, but आपके लिए थोड़ी दिक्कत हो सकती है because if you don't have any knowledge, experience नहीं है, तो आपको थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। But if you come to us and then we can make, make your life easy and peaceful. So yeah, everything is very easy now. So you just do from your side, और maybe you can contact us so that our team can help you throughout the process. So yeah, इसके अलावा और भी वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं, spouse वीज़ा हो गया, स्टडी वीज़ा भी हो गया। अगर आपको पढ़ाई करनी है तो आपको student visa भी दिला सकते हैं, एडमिशन भी करा सकते हैं, आपको जर्मन सिखा सकते हैं। So we can do lot of things. So आप हमें कॉन्टैक्ट कीजिए एंड साथ में आप हमारा ये इंस्टाग्राम का अकाउंट देख सकते हैं, Future abroad 25, इसको फॉलो करने लग जाइए क्योंकि इससे आप हमसे सवाल पूछ सकते हो, हमारे टच में रह सकते हो, हम आपकी पूरी मदद करेंगे। एंड एज ऑलवेज अगर आपके वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करना, शेयर करना एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपसे आपको डेली ऐसी यूज़फुल वीडियोस देखने को मिलती रहें। So thank you so much for your precious time. Always take care and goodbye.